अब तक आपने 403 Indian Penal Code का अपराद पड़ा Criminal Misappropriation या Dishonest Misappropriation क्योंकि वो एक आम इंसान करता है और मरेवे आत्मी के साथ अगर ये ही अपराद हो और उसका नौकर करे या क्लर्क तो 404 लगता है लेकिन जिन्दे इंसान के साथ अगर कोई Trust का Relation हो कोई Trust Create किया गया हो कोई Contract आपसे Enter into किया गया हो यानि Legal Contract चाहे वो Expressed हो चाहे Implied Dominion Over Property वो Property आपको ऐसे नहीं दे दी D-O-M-I-N-I-O-N Dominion Over यानि बिल्कुल एक Trust की तरह आपको दिया हो तो अमानत में खयानत जिसको हिंदी में बोलते हैं Munsi Premton की कई किताबे हैं ऐसी तो अमानत की खयानत को हम Criminal Beach of Trust कहते हैं 405 भारतिय दंड साखा में डिफाइन किया गया है जिसके A to F illustration को हम जानेंगे सजा 406 में दिया गया है तीन साल तक और Fine यानि बिल्कुल बराबर जो 404 में आपने सुना था मगर ये Cognizable है और जमानत भी Magistrate साब से लेनी परती है क्योंकि Non Available है First Class है लेकिन Compound किया जा सकता है Code की Permission के साथ पहले illustration को हम इस वीडियो में देखेंगे जैसा कि आप image में देख सकते हैं कि एक आदमी जो कभी बहुत बड़े रईस टाटा बिर्ला जैसे आदमी का एक्जिक्यूटर होता है एक्जिक्यूटर मतलब बड़ा आदमी जब मर जाता है तो वसियत लिख के मरता है के पास केवल एक घर और दो कार हो तो आराम से बंड जाए मगर पूरे भारत में आपकी इतनी प्रॉपर्टी उतने शेयर हो इतने डिवेंचर हो कि आपको भी नहीं पता तो फिर तो आपके बच्चे आपके मरने के बाद लर पड़ेंगे इसलिए एक्जिक्यूटर बनाके गया है चानक्या यानि जो मर गया और चंदर को जो उसको एक्जिक्यूट करेगा लेकिन इतने सारी प्रॉपर्टी को देखकर उसके मन में खोट आ गए अब वो आम इंसान नहीं है जिसके मन में खोट आई कानून यानि इंडियन सक्सेशन एक्ट 1925 के अंदर एक्जिक्यूटर की ड्यूटी है कैसे वसियत को अंजाम तक लाकर लोगों को बाटना है और उसमें उसको तंखा भी मिलती है कुछ परतीशत प्रॉपर्टी का लेकिन अगर वो उस प्रॉपर्टी को खुदी अपने फाइदे के लिए खा लेता है एप्रोप्रियेट कर लेता है इसको कहते हैं अमानत में खायानत क्रिमिनल बीच ओफ ट्रस्ट तीन साल तक का दंड और फाइन